कुछ देर हुई, लेकिन अब जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है उन्होंने CUET एग्ज़ाम के रिजल्ट्स देर रात को रिलीज़ कर दिए। लेकिन कुछ सवाल अभी भी बच्चों के मन में हैं जिन्होंने पूरा साल प्रिपेयर किया है। पिछला साल बहुत अलग रहा है बारहवीं के बच्चों के लिए, पहली बारी ये एग्ज़ाम करवाया जा रहा है, सी CUET एंट्रेंस टेस्ट करवाई जा रही है और दो बार इन बच्चों ने बोर्ड एग्ज़ाम्स भी दिए हैं। हम बात कर रहे हैं विनायक गर्ग से। विनायक, आप बताइए कि आपकी चॉइस ऑफ यूनिवर्सिटी कौन सी है और कितने परसेंटाइल आपकी आई है, क्या कोर्स में आपने अप्लाई किया है और इस वक्त आपके मन में क्या सवाल हैं इन रिजल्ट्स को लेकर?
मैंने अप्लाई करा है, मेरी परसेंटाइल आई है 92। अ, मैंने B com honours, B com pass, ऐसे बहुत सारे कोर्सेज़ के लिए अप्लाई करा है। दिल्ली यूनिवर्सिटी में अप्लाई करा है क्योंकि Delhi University as far as it is concern it is one of the top notch universities in India. S R C C stands at top. However अभी जो कॉलेज की रैंकिंग है उसके अंदर मिरांडा हाउस है, it's a women college, but still S R C C is at the third और the second most position. So at the top it's S R C C, S R C C and S R C C only. So, um, जो क्वेश्चंस है, क्वेश्चंस हमारे मन में बहुत सारे हैं कि जैसे जो हमारे पास, um, अब जैसे हमें परसेंटाइल आई है, हमने प-, हमें कभी पता नहीं था परसेंटाइल क्या होती है, वो अब जाके पता चल रहा है धीरे धीरे कि परसेंटाइल क्या होती है। तो अब वो कह रहे हैं कि हम परसेंटाइल के बेसिस पर एडमिशन देंगे, बट ऐसा मतलब हमें ये समझ नहीं आ रहा है कि परसेंटाइल के बेसिस पर कैसे एडमिशन देंगे। कि अब जो उन्होंने हमें मार्क्स भी उन-, हमारे साइड में लिख के भेजे हैं वो उन्होंने पॉइंट्स में डाले हैं, तो मार्क्स तो अगर आप कैलकुलेट करोगे वो पॉइंट्स में आ ही नहीं सकते, वो तो एक नॉर्मल फिगर आएगी ना विदाउट डेसिमल्स। तो दे-, उन्होंने वो भी पॉइंट्स में निकाले। तो अभी बहुत सारा मतलब कन्फ्यूजन है सबके दिमाग में कि कैसे, अ, जो, अ, यूजीसी है, जो एनटीए है, वो कैसे हमें एडमिशन अलॉट करेगी, कौन से बच्चे को कौन सा कॉलेज मिलेगा, कौन सा कोर्स मिलेगा, अभी कुछ नहीं पता है। तो अभी सारे अजम्पशंस लगाने पे तुले हुए हैं कि हो सकता है ये मिल जाए, हो सकता है ना हो, तो अभी किसी को कुछ भी नहीं पता।
तो परसेंटाइल देख के, अ, काफ़ी बच्चों के मन में फ़िलहाल ये सवाल है कि क्या उनका चांस दिल्ली यूनिवर्सिटी में बनेगा या नहीं बनेगा, ज़्यादातर सवाल यही है।
हाँ जी, यही।
और, और इसको देखकर आपको लगता है, देखो नया प्रोसेस ये शुरू हुआ है, एग्ज़ाम्स में काफ़ी ग्लिचेस भी आए, अ, जो बच्चों ने फेस किए, काफ़ी सेंटर्स में, अ, कंप्लेंट्स भी आई थी, उन सेंटर्स के खिलाफ एक्शन भी हुआ। अ, तो क्या आपको लगता है कि इस वक्त कंड्यूसिव एनवायरनमेंट रहा है बच्चों के लिए, अ, CUET के एग्ज़ाम्स देने का और डीयू में एडमिशन्स के लिए एंट्रेंस टेस्ट देने का?
ये कंड्यूसिव एनवायरनमेंट नहीं था क्योंकि हमने पहले दो बोर्ड्स हुए, फर्स्ट टर्म दिसंबर में हुआ, सेकंड टर्म एंड हुआ मई में, जून में ही एंड हुआ, फिफ्टीन ऑफ जून में। एंड then IP के एंट्रेंस टेस्ट है फ्रॉम ऑन ट्वेंटी फोर, वो एंड ऑफ जून तक चले। उसके बाद आई I am Indore का एक टेस्ट होता है I P MAT, that's a five year integrated course, so उसका entrance test was on second of July, so many of us were preparing for that. अब uh, हुआ नहीं हुआ that is something else, but you see second of July तक we were preparing for that. उसका कोर्स एकदम डिफरेंट होता है, that has mainly quantitative ability, logical reasoning and English. So these three are on a different level than what we have been studying in, uh, CBSE. And then हमें बोला गया कि हमें थ-, सेकेंड ऑफ जुलाई से लेके फिफ्टींथ ऑफ जुलाई तक CBSE का पढ़ना है, वो भी पूरा कोर्स, पिछले साल फर्स्ट टर्म का भी सेकेंड टर्म का भी, दोनों इकट्ठे और डिलीटेड पोर्शन सब। तो वो इम्पॉसिबल होता है। अगर आप डेढ़ महीने में भी बोलो पढ़ने के लिए, दैट इज़ ऑल्सो इम्पॉसिबल। पूरा सिलेबस नहीं कर सकते आप।
आपके मन में इस वक्त क्या सवाल है एडमिशन्स को लेके, अगर आप कुछ पूछना चाहें यूजीसी या दिल्ली यूनिवर्सिटी के एडमिशन्स डिपार्टमेंट?
मैं उनसे पूछना चाहूँगा कि और जैसे जो कॉलेज होता है वो जुलाई में स्टार्ट होता था, तो अगर आप अभी कह रहे हो कि अक्टूबर नवंबर, एंड ऑफ अक्टूबर नवंबर में होगा स्टार्ट, सो वो ख़त्म कब होगा? मतलब फिर जो हमारे एग्ज़ाम्स होंगे कॉलेजेस में वो उतनी जल्दी होंगे। अगर वो सेशन ख़त्म करने की बात करते हैं जून मई में जून में, तो फिर दो सेमेस्टर्स ले लेंगे वो पाँच छः महीने में हमारे। मतलब जो हमारा एक कॉलेज लाइफ एंजॉय करने का होता है फर्स्ट ईयर्स का, वो तो सारा ख़त्म ही हो गया अभी, क्योंकि जो सी यू ई टी है वो ही इतना ड्रैग डाउन हो चुका है।
हम्म। जी।
तो या तो फिर ये अपना पूरा करिकुलम चेंज करेंगे, मतलब दिल्ली के कच-, कई कॉलेजेस I P colleges चलेंगे, अ, जुलाई मतलब अक्टूबर से लेके नेक्स्ट अक्टूबर तक चलेंगे, और कई कॉलेजेस चलेंगे मतलब, अ, जैन से लेके दिसंबर तक, सबका अलग-अलग करिकुलम चलेगा।
हम्म।
ये तो फिर मतलब अजीब सी बात है। तो ये नहीं,
तो आप पूछ रहे हैं कि क्या करिकुलम पूरा ईयरली होने वाला है या उसमें कुछ कटौती होगी सेमेस्टर्स में, या फिर सेमेस्टर उतने ही रहेंगे जितने होते हैं। एडमिशन्स को लेकर आ, क्या सवाल हैं आपके, क्योंकि बहुत सारे बच्चे यही पूछ रहे हैं कि एडमिशन्स कब होंगे, कैसे होंगे, क्या हमें डीयू कॉलेज मिलेगा या कोई और यूनिवर्सिटी मिलेगी?
ये तो किसी को नहीं पता कि डीयू में होगा या नहीं होगा। सबसे बड़ा क्वेश्चन आज के टाइम में भी यही है कि डीयू में होगा या नहीं होगा। होगा मतलब होने का चांस है, अगर नहीं भी आपको मेरे हिसाब से तो जिनको लगता है जिनका होने का चांस नहीं है ना, उनको भी जो काउंसलिंग का फॉर्म है वो भर देना चाहिए। The mere fees they are asking is two fifty rupees, ठीक है। तो अगर हो गया किसी एवरेज कॉलेज में भी, so that is also good thing, we should grab that opportunity and we should take that DU, because DU की fees is the is what makes DU also very good, and the in the coaching they give, the training they give is also pretty much at, pretty much at the max level which they provide us.
yes. जी बिल्कुल, जाहिर सी बात है कि हर बच्चे का दिल्ली में ही नहीं पूरे देश में एस्पिरेशन रहता है कि वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के किसी कॉलेज में पढ़े, अपनी पढ़ाई वहाँ पर पूरी करें। लेकिन हाल ही में जो रिजल्ट आए हैं CUET के, तो जैसे विनायक भी बता रहे थे कि इक्वी परसेंटाइल मेथड जो यूज़ हुआ है और नॉर्मलाइजेशन ऑफ मार्क्स जो हुआ है, कुछ लोगों के लिए जहां 100 परसेंटाइल सबके आए हैं उनके लिए तो ये सही रहा रहेगा, लेकिन ऐसे बच्चों का क्या जिनके 100 परसेंटाइल नहीं आए हैं, क्या उनको डीयू में पढ़ने का चांस मिलेगा, क्या उन्हें किसी और यूनिवर्सिटी में पढ़ने का चांस खोजना होगा? तो ये कुछ सवाल हैं बच्चों के मन में जिस पर आने वाले समय में एनटीए और यूजीसी भी जवाब देगी। फिलहाल डीयू के एडमिशन्स शुरू नहीं हुए हैं, लेकिन जब वो शुरू होंगे तब देखना होगा कि किस तरीके से लिस्ट निकाली जाएगी अगर परसेंटाइल के बेसिस पर, और क्या एनटीए इस वक्त जो बच्चों के नॉर्मलाइजेशन ऑफ मार्क्स को लेकर सवाल हैं उसका कोई हल निकाल सकते हैं या नहीं। आलोक दास के साथ नई दिल्ली से मिलन शर्मा, Aaj Tak.